Himachal Pradesh में जो प्री प्राइमरी भर्ती भरना चाहता है वो वीडियो को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि उनके लिए एक और नया अपडेट अब जारी कर दिया गया है। तो प्लीज़ वीडियो को आप जरूर देखें एंड तक, एकदम लास्ट तक आप वीडियो को देखते रहें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अपडेट इस टाइम आया हुआ है एनटीटी भर्ती को लेकर। और आज शायद हिमाचल प्रदेश का बजट सत्र होगा, जिसमें आज बताई जाएगी कि एनटीटी की भर्ती होगी या नहीं होगी। तो प्लीज़ आप वीडियो के साथ एंड तक जरूर बने रहिए। और अगर पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें जिस जिस भी को आप एनटीटी भर्ती भरवाना चाहते हैं। तो आज का हमारा मेन टॉपिक रहेगा हिमाचल प्रदेश से जुड़ा हुआ, जो कि एनटीटी भर्ती पर आया हुआ है, जो कि एक नया अपडेट होगा। तो वही आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि एनटीटी भर्ती किस बेस पर होगी, कि आंगनबाड़ी वालों को रखा जाएगा कि क्या रखा जाएगा। तो उसी पर आज एक अपडेट लेकर हम आ चुके हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या अपडेट आया हुआ है और सरकार ने क्या आदेश इसके लिए जारी किए हुए हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको विशेष टॉपिक की बात बता देता हूं कि आज क्या क्या टॉपिक रहेंगे एनटीटी भर्ती से जुड़े हुए। तो सबसे पहले हमारा टॉपिक रहेगा जिस पर हम बात करेंगे, जेबीटी को भी इस बार मौका मिल सकता है एनटीटी भर्ती भरने का। दोस्तों दूसरे नंबर का हमारा टॉपिक विशेष रहेगा, इस महीने से आपकी भर्ती शुरू हो जाएगी, क्योंकि शिक्षा सचिव जो हैं उन्होंने दिशा निर्देश जारी किए हुए हैं। अगला अपडेट आपके लिए रहेगा, एनटीटी कोटे में पैंतीस फीसदी होगी सीधी भर्ती। तो इस बार एनटीटी कोटे में पैंतीस फीसदी सीधी भर्ती करने का निर्णय लिया गया है। और दोस्तों जो एनटीटी की भर्ती विशेष तौर से भरना चाहता है प्लीज़ वही वीडियो को एंड तक जरूर देखें। इसी के साथ आपको बता दूं, एनटीटी भर्ती में जेबीटी को नौकरी, तो आज ये एक बड़ा अपडेट आपके लिए निकल निकल कर आ चुका है, जो कि बोल रहे थे कि हमने एनसीटी की हुई है या वो क्या किया हुआ है, तो एनटीटी भर्ती में अब जेबीटी को भी नौकरी मिल सकेगी। तो ये अपडेट बताऊंगा कि किस तरह जेबीटी वालों को भी नौकरी मिलेगी। तो एनटीटी में अब जेबीटी को नौकरी मिलेगी अगर सरकार को पात्र एनटीटी डिग्री धारक नहीं मिलते हैं तो ऐसे में जेबीटी को इसमें शामिल करने की तैयारी हो रही है। तो ये अगर सरकार सरकार ने कहा है कि अगर जेबीटी को रखा जाएगा अगर एनटीटी वाले एक डिग्री धारक नहीं मिलेंगे, तो ये एक बड़ा अपडेट रहेगा। इसी के साथ आपको बता दूं, हालांकि इसके लिए आरएनडीपी रूल्स तैयार किए जाएंगे। इसी के मद्देनज़र सरकार ने एनटीटी मान्यता प्राप्त संस्थानों की सूची केंद्र से मांगी है। तो ये अगर आप फर्जी डिग्री अगर किसी ने ली हुई है तो वो सतर्क हो जाएंगे, क्योंकि वो इस टाइम नहीं नहीं रखे जाएंगे इस बार एनटीटी भर्ती में, प्री प्राइमरी शिक्षक भर्ती में उनका पत्ता साफ है। इसी के साथ मैं आपको बता दूं, इसके पीछे बड़ी वजह संभावित कानूनी पचड़े बताए जा रहे हैं। इसके चलते सरकार इस भर्ती से पहले एनटीटी डिप्लोमा की प्रामाणिकता की पड़ताल में जुट गई है। तो जो भी कैंडिडेट्स इस बार एनटीटी की भर्ती भरेंगे तो उनकी सबसे पहले तो डिग्री जो है वो की जाएगी, जांच पड़ताल होगी। इसी के साथ उस कॉलेज से जिस भी इंस्टीट्यूशन से आपने की हुई है एनटीटी तो उसकी पड़ताल की जाएगी। अगर उसकी सूची में, सरकार की सूची में वो नहीं निकली तो आपको उसमें कोई नौकरी नहीं दी जाएगी। इस नई अपडेट के बाद अब एनटीटी भर्ती की पॉलिसी में भी बदलाव की संभावनाएं बढ़ गई हैं। यानी अगर राज्य में एनटीटी के पात्र अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या नहीं हुई तो इसमें जेबीटी को भी मौका मिल सकता है। तो अब एक तरफ हम एनटीटी को रख लें और एक एक तरफ जेबीटी को रख लें, तो ये इस वक्त सरकार की रणनीति चली हुई है। तो इसमें काफ़ी बदलाव आ सकता है कि एनटीटी के पात्र अगर नहीं मिले हिमाचल प्रदेश में तो इसमें आपको जेबीटी वाले को भी मौका मिल सकता है। खास है कि सरकार ने इन संभावनाओं पर जमा जोड़ करना शुरू कर दिया है। इसकी बाकायदा शिक्षा विभाग ने सरकार को प्रेजेंटेशन के द्वारा बताया हुआ है। इसमें कहा गया है कि देश के कुछ एक राज्यों में एनटीटी को आंगनबाड़ी वर्कर भी पढ़ा रही हैं। ये भी एक बात कही गई है कि कुछ राज्यों में एनटीटी वालों को आंगनबाड़ी की वर्कर जो हैं वो भी पढ़ा रही हैं। देश के इक्का दुक्का राज्यों में एनटीटी का जिम्मा जेबीटी के हवाले है। इन परिस्थितियों के सभी सभी विकल्पों को खुला रखा है। इसके लिए सरकार सबसे पहले केंद्र से संभावित मान्यता प्राप्त केंद्रों की रिपोर्ट का इंतजार करेगी और इसके बाद ही एनटीटी भर्ती को कैबिनेट का ठप्पा लग सकता है। तो इसमें देख लो आप दोस्तों कि आपकी सरकार अब काफ़ी इसमें टाइम लग सकता है अब फिर से एनटीटी भर्ती में, क्योंकि जो सभी केंद्र हैं उनकी सूची मांग रही है। क्योंकि सरकार भी अपनी तरफ ठीक है कि अगर कोई भी फर्जी डिग्री लेते हुए पकड़ा गया तो उनको नहीं रखे जाएगा प्राइमरी शिक्षक भर्ती में। तो सभी केंद्र जो हैं उनकी सूची मांगी गई है। इसके बाद ही एनटीटी भर्ती को कैबिनेट का ठप्पा लग सकता है। तो इसी के बाद कैबिनेट में इसकी मोहर लगेगी जब ये भर्ती आएगी। आधिकारिक सूत्रों को कहना है कि एक आध माह का वक्त लग सकता है, तो ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, काफ़ी एक आध माह जो है मार्च में अप्रैल तक आपका कुछ ना कुछ बन जाएगा। इसी के साथ जानी सब कुछ ठीक रहा तो पंद्रह मार्च के आसपास एनटीटी भर्ती पर फैसला संभावित है। ये बड़ा अपडेट आप देख सकते हैं कि आपकी डेट पंद्रह तक आ सकती है, पंद्रह मार्च की तक तक आपकी डेट आ सकती है एनटीटी भर्ती में जो भी भरने वाले हैं। तो एक मैं एक विशेष आपको एक अपडेट देता हूँ, एनटीटी कोटे में पैंतीस फीसदी होगी सीधी भर्ती। तो एक ये भी आप देख लें। तो जो भी वीडियो देख रहा है एंड तक उसके लिए रहेगा विशेष, जो छोड़ कर गए हैं वो आ, उनके लिए ये अपडेट नहीं रहेगा। एनटीटी कोटे में पैंतीस फीसदी होगी सीधी भर्ती। उल्लेखनीय है कि पहले तैयार किए गए ड्राफ्ट में भी प्राइमरी स्कूल में शिक्षक भर्ती के लिए नर्सरी टीचर ट्रेनिंग करने वालों को सत्तर फीसदी और आंगनबाड़ी वर्करों को तीस फीसदी पदों का प्रावधान किया गया है। तो सत्तर फीसदी जो है वो टीचर ट्रेनिंग है जिन्होंने एनटीटी की हुई है, इसी के साथ आंगनबाड़ी वर्करों को भी तीस फीसदी का प्रावधान दिया गया है। जो आंगनबाड़ी में वर्कर लगे हुए हैं उनको तीस फीसदी का प्रावधान है कि वो एनटीटी प्री प्राइमरी शिक्षक भर्ती में हिस्सा ले सकते हैं। इसी के साथ सरकारी स्कूलों में चलाई जा रही नर्सरी और केजी की कक्षाओं के लिए भर्ती किए जाने वाले शिक्षकों में एनटीटी कोटे के सत्तर फीसदी और पैंतीस फीसदी बैच वाइज और पैंतीस फीसदी सीधी भर्ती करने के लिए ड्राफ्ट में जिक्र है। तो ये ड्राफ्ट भी आपको मैं बता देता हूँ, इसमें ये ऐसे ऐसे फैसले लिए गए हैं। तो जिन्होंने एनटीटी की हुई है उनकी सत्तर फीसदी इसमें एंड सत्तर फ़ीसदी इसमें वो भागीदारी हैं। इसी के साथ आंगनबाड़ी वाले तीस फ़ीसदी इसमें भागीदार हैं। तो एनटीटी डिग्रियों की जांच करेगी सरकार। इसी के साथ पंद्रह मार्च के बाद शुरू होगी भर्ती प्रक्रिया। पर्याप्त संख्या पर ही एनटीटी को मिलेगा पात्रता। सर, सरकार ने केंद्र से मांगी संस्थानों की सूची। तो एनटीटी की पॉलिसी पर काम चल रहा है, इसके लिए ऐसी नीति तैयार की जाएगी जिसमें लिटिगेशन की कोई गुंजाइश न हो रहे। सरकार के निर्देशों के अनुसार जल्दी इस भर्ती को किया जाएगा, जो कि हिमाचल सरकार के प्रथम शिक्षा सचिव ने बोला है। तो दोस्तों यही आज का अपडेट था कि अब आपको आज का मैंने अपडेट दिया कि पंद्रह मार्च के बाद आपकी एनटीटी की भर्ती जो है वो हो सकती है। इसी के साथ अगर एनटीटी की भर्ती में एनटीटी धारक नहीं मिले हिमाचल प्रदेश सरकार को, तो वो जेबीटी वालों को भी मौका दे सकती है। इसी के साथ मैंने आज आपको अपडेट दिया कि एनटीटी कोटे में पैंतीस फ़ीसदी होगी सीधी भर्ती, यानी आपकी सीधी भर्ती अब पैंतीस फ़ीसदी भी हो सकती है, जिसमें सत्तर फ़ीसदी आपके रहेंगे एनटीटी धारक, शिक्षा धारक, और तीस फ़ीसदी आपके जो हैं आंगनबाड़ी वाले रहेंगे। तो इस पूरे अपडेट में आपका क्या कहना है वो आप नीचे कमेंट में जरूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि क्या होना चाहिए अब और क्या आपके डाउट हैं, वो आप नीचे कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। तो उसके बारे में हम देखेंगे कि एक वीडियो बना देंगे। तो चलिए, आशा करता हूँ आपको वीडियो जरूर पसंद आई होगी आज की और कुछ हद तक नॉलेज प्राप्त हुई होगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करके दें, क्योंकि हम हर एक लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचाते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल। तो दोस्तों ये खास अपडेट था जो कि मैंने आपको बताया एनटीटी भर्ती को लेकर आया हुआ था, जिसमें जेबीटी को भी अब मौका मिल सकता है। इसी के साथ पैंतीस फीसदी आपकी सीधी भर्ती होगी। इसके साथ ही एनटीटी की भर्ती आपकी मार्च महीने तक शुरू हो जाएगी। तो ऐसे अपडेट रहेंगे। इसी के साथ बजट सत्र भी अब लॉन्च होने वाला है हिमाचल प्रदेश का, और कैबिनेट बैठक भी जल्द करवाई जाएगी, जल्द होने वाली है एक दो दिन में। तो उस पर आपका फैसला हो सकता है एनटीटी भर्ती को लेकर।